हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ Veg Kofta Curry. बहुत ही सिंपल तरीके से एकदम रेस्टोरेंट वाली ढाबे वाली Veg Kofta Curry आज हम बनाएंगे, जो कि खाने में बहुत ही माउथ वाटरिंग है और देख के ऐसा कोई कहेगा ही नहीं कि ये आपने घर पे बनाई है। तो आप मेरे साथ video के एंड तक बने रहिएगा, रेसिपी को पूरा देखिएगा। अगर आपको अच्छी लगी तो video को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए इस अमेजिंग सी Veg Kofta Curry की रेसिपी को हम शुरू करते हैं, तो बने रहिए मेरे साथ में। तो चलिए गैस के ऊपर पैन रख लिया है, इसमें थोड़ा सा डाल देंगे ऑयल। दो चम्मच तेल मैंने लिया है, तो इसमें सबसे पहले डाल देंगे जीरा। जीरे के साथ यहाँ पे डालूंगी मैं दालचीनी और दो लौंग। अब यहाँ पे डालूंगी मैं एक तेज पत्ता, उसको मैंने तोड़ करके डाला है। इसको थोड़ा सा हमें चला लेना है, पंद्रह से बीस सेकंड के लिए इसको हल्का सा ब्राउन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे डाल देंगे हम गार्लिक। लहसुन की कलियां मैंने ऐसे ही ली हैं, अदरक ले लिया है साथ में तीन से चार टुकड़े। इनको मैंने काटा नहीं है, इनको मैंने ऐसे ही डाल दिया है। तो इसको थोड़ा सा हम कलर चेंज होने तक हिलाएंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाले हैं प्याज, रफली काट के डाले हैं मैंने प्याज। तो यहाँ पे प्याज को भी अच्छे से मिक्स करेंगे, प्याज का कलर चेंज करेंगे थोड़ा सा, थोड़ा सा ही सौटे करना है इसको, बहुत ज्यादा नहीं पकाना है। तो अब यहाँ पे डाल दूंगी मैं दो सूखी लाल मिर्च, जो साबुत वाली लाल मिर्च होती है वो ले ली है मैंने यहाँ पे, तो उसे भी मिक्स करेंगे। तो अब यहाँ पे हमने डालने हैं काजू, और यहाँ पे मैंने लिए हैं खरबूजे के बीज, जो मेलन सीड्स होते हैं वो। इससे ग्रेवी में बहुत ही अच्छी रिचनेस, क्रीमीनेस और थिकनेस आती है, तो आप इसको ऐड करें जरूर। अगर आपके पास खरबूजे के बीज हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, अगर नहीं तो सिर्फ काजू भी डाल सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैं डाल दूंगी टमाटर। दो टमाटर मैंने रफली काट के ले लिए थे, तो टमाटर मिक्स कर देंगे साथ में। टमाटरों को अच्छे से हमें गला लेना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे डालूंगी नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो नमक से क्या होता है कि सारी चीजें जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगी, तो नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसको हिला लेना है बहुत अच्छे से। और इसे लिड लगा के हम छोड़ देते हैं पांच से सात मिनट के लिए, ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए दूसरी तरफ एक खाली बाउल में ले लिया है, कोफ्ते बनाने की तैयारी करते हैं। तो इसमें वेजीज डाली है मैंने, शिमला मिर्च, गाजर और अनियन ले लिया है मैंने, बीन्स ले लिया है। इन सभी को मैंने बारीक चॉप कर लिया था चॉपर में। तो यहाँ पे पत्ता गोभी ले लिया मैंने, उसको भी मैंने चॉप कर लिया था। यहाँ पे लिया है अदरक, लहसुन और ग्रीन चिली को चॉपर में चॉप करके एकदम बारीक लेना है। साथ में यहाँ डालूंगी जीरा मसाला, थोड़ी सी कसूरी मेथी, यहाँ पे मैं डालूंगी थोड़ा सा अमचूर पाउडर खटास के लिए, बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और थोड़ी सी, बिल्कुल थोड़ी सी मैंने लिया यहाँ पे रेड चिली और यहाँ पे लिया थोड़ा सा गरम मसाला। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। नमक हमें अभी नहीं ऐड करना है, नमक अभी ऐड करेंगे तो सब्जियों में से पानी निकल आएगा। तो इसे फिलहाल मैंने अभी इस तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब क्या करेंगे, हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पे बेसन बाइंडिंग के लिए और एक चम्मच मैंने लिया है कॉर्नफ्लावर का। तो एक एक चम्मच डाल के अभी हम इसको मिक्स करते जाएंगे। अगर हमें ज़रूरत लगेगी तो हम डालेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसको स्पून से अभी मिक्स कर लिया है। इसे बहुत अच्छे से आपको मिक्स करना है क्योंकि ये इसका इम्पोर्टेंट पार्ट है, इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना। तो दो मिनट के लिए मैं इसको छोड़ दूंगी ऐसी मसालों को मिक्स करके, जब तक हम अपना यहाँ पे ग्रेवी का जो मसाला है वो चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो टमाटर है वो अच्छे से यहाँ पे मुझे लग रहा है कि गल चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। टमाटर यहाँ पे मैश हो रहे हैं। तो हमारा जो यहाँ पे ग्रेवी के लिए जो हमने मसाला रेडी किया था वो मसाला हमारा रेडी है, क्योंकि सारी चीजें बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई। तो गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब इसमें जो हमने खड़े मसाले डाले थे लाइक तेज पत्ता, तो बे लीफ को मैं निकाल दूंगी और ये जो दालचीनी के टुकड़े थे उनको भी मैं निकाल दूंगी। सूखी वाली जो लाल मिर्चें हैं वो इसमें ही रहने देंगे, ये नहीं निकालेंगे। तो चलिए अब यहाँ पे जो मिक्सचर मैं रेडी कर रही थी इसमें हम थोड़ा सा ऐड करेंगे बॉयल आलू। बॉयल आलू डालना है मैंने, अगर आपके पास आलू नहीं है तो आप इसमें पनीर भी डाल सकते हो बाइंडिंग के लिए। तो मैंने यहाँ पे आलू क्रश करके डाल दिया है। अब इसे पहले आप स्पून से अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है इसको। ये स्पून से मिक्स अगर आपसे ना हो तो आप इसको हाथ से भी कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर मैंने और ऐड किया है बाइंडिंग के लिए और साथ में अब मैं इस स्टेज पे डालूंगी यहाँ पे नमक। तो अब मैं इसको हाथ से अच्छे से मैश कर लूंगी बिकॉज ये चम्मच से बहुत अच्छे से मिक्स नहीं हो पा रहा था, तो हम इसको हाथ से मिक्स करेंगे। तो देखिए यहाँ पे कोफ्ते का जो मिक्सचर है वो मेरा रेडी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा बेसन मैंने और ऐड किया क्योंकि मुझे लग रहा था कि इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड करना चाहिए। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से बाइंडिंग को कम ज्यादा कर सकते हैं, अगर आपको लगे कि जरूरत है तो आप और डाल सकते हैं। तो इसे मिक्स कर लेंगे हम, हाथ से ही आप इसको मिक्स करेंगे तो बहुत अच्छे से ये मिक्सचर जो है मिक्स हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मेरा कोफ्ते का मिक्सचर रेडी है। तो चलिए कोफ्ते के जो बॉल्स हैं वो बना लेते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हाथों में लगा लेंगे ऑयल।
तो मिक्सचर लेके इस तरीके से हमें कोफ्ते को शेप दे देना है। गोल कोफ्ते तो मैं हमेशा ही बनाती हूँ, तो मैंने सोचा इस तरीके से लंबे शेप में जो कोफ्ते हैं वो बनाए जाएं। तो मैंने इस तरीके से देखिए सारे अपने जो कोफ्ते के बॉल्स हैं वो मैंने बना के रेडी कर लिए हैं। तो यहाँ पे मेरे कोफ्ता बॉल्स जो हैं वो फ्राई करने के लिए रेडी है। तो चलिए गैस के ऊपर मैंने तेल पहले ही गर्म कर लिया था, तो आप एक बार इस तरीके से चेक कर लें, तेल बहुत ज़्यादा भी गर्म ना हो, बहुत ठंडा भी ना हो। तो पहले एक कोफ्ता बॉल्स हम डाल के देखेंगे कि हमारा अच्छे से कुक हो रहा है कि नहीं। तो देखिए इसका कलर बहुत अच्छा चेंज हो गया। एकदम लो मीडियम फ्लेम पे ही आपको इसको फ्राई करना है। तो देखिए बहुत अच्छा सा इसका टेक्सचर आ गया है। तो बाकी के कोफ्ता बॉल्स भी हम क्या करेंगे कि धीरे धीरे से तेल के अंदर डाल देंगे और उसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो एक एक करके बिल्कुल आराम से आप सारे कोफ्ता को डाल दें और आपको बिल्कुल इसको चलाते रहना है, बिल्कुल भी जले ना, एक सा टेक्सचर इसका आना चाहिए, क्योंकि अंदर से ये कभी-कभी कच्चा भी रह जाता है, तो बहुत ध्यान से आपको इसको फ्राई करना है। तो देखिए यहाँ पे कितना अच्छा इसका कलर आया है कोफ्ता का। तो गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पे मीडियम करूंगी और मीडियम फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। तो देखिए मेरे कोफ्ता बॉल्स जो है बन के तैयार है। तो चलिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरे कोफ्ता कितने अच्छे से पक गए हैं, बहुत अच्छा इनमें कलर आ गया है। तो चलिए सेम पैन में अब क्या करेंगे, बिल्कुल एक चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल का लिया है, ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करना है। तो अब पहले हम इसको लगा लेते हैं तड़का। तो इसमें मैंने डाला है एक प्याज, तो आप इसको भी चला लें अच्छे से। अब इसमें थोड़ा सा बटर भी ऐड करूंगी मैं, बटर की जगह आप घी वगैरह भी डाल सकते हो। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है आपको, तो इसको लगातार आप कंटिन्यूसली चलाते रहें। तो देखिए यहाँ पे प्याज का जो कलर है वो चेंज हो चुका है। इसमें सबसे पहले मैं डालूंगी काश्मीरी लाल मिर्च और साथ में डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर और इन सभी को हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स प्याज के साथ में। इससे जो ग्रेवी में कलर है वो बहुत अच्छा आता है। तो अब हमने जो टमाटर प्याज का जो यहाँ पे मसाला बना के रखा था उसको हमने ग्राइंड करके उसका एक स्मूथ मैंने पेस्ट बना लिया था मिक्सी में ग्रेवी के लिए। तो वो अब इसमें हम डाल देंगे सारा। थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी पानी भी ऐड करूंगी। आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, अगर आपको पानी कम ज़्यादा करना है तो वो आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो देखिए इसको मिक्स कर लें, कितनी अच्छा इसका जो टेक्सचर है वो आ गया है। तो थोड़ा सा पानी मैं और ऐड करूंगी बिकॉज मुझे ग्रेवी जो है वो काफ़ी गाढ़ी लग रही थी, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है।
तो इसे हम छोड़ देंगे बॉईल आने के लिए, लिड लगा के दो मिनट के लिए। तो देखिए यहाँ पे ग्रेवी में बहुत अच्छा सा बॉईल आ गया है। तो ग्रेवी मेरी यहाँ पे पक चुकी है। बहुत अच्छा इसका जो टेक्सचर आया है, क्रीमी टेक्सचर आया है, इसका रिचनेस एक लग रही है। तो अब इस स्टेज पे मैं डालूंगी कसूरी मेथी। गैस की फ्लेम को आपको बंद कर देना है। फिर मैं डालूंगी यहाँ पे हरा धनिया, मैंने काट के ले लिया था गार्निशिंग के लिए। जब भी आप कोफ्ता या इसकी सब्जी को खाएं तो आप इसको ग्रेवी में डाल के इसको गैस की फ्लेम को ऑन ना करें, वरना क्या होता है कि टूट फूट जाते हैं तो वो फ्लेवर टेस्ट नहीं आ पाता। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। जब भी आपको खाना है तो आप पहले इसको ग्रेवी को निकालें, फिर उसके ऊपर से इस तरीके से कोफ्ता बॉल रख के आप सर्व करें। रेस्टोरेंट वगैरह में इसी तरीके से हमें सर्व करते हैं, तो वो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ कि इस तरीके से आप सर्व कर सकते हैं और अपने गेस्ट को आप इम्प्रेस कर सकते हैं। तो इस तरीके से कोफ्ता आप लगा लें बीच में और ऊपर से इस तरीके से आप ग्रेवी डाल सकते हैं। एकदम आपको रेस्टोरेंट वाली फीलिंग आएगी, लगेगा ही नहीं कि ये आपने घर पे बनाई है। बहुत ही अच्छा इसका जो टेक्सचर है ग्रेवी का आया है, क्रीमीनेस थिकनेस बहुत अच्छी आई है। तो हरा धनिया मैंने यहाँ पे रखा था, थोड़ा सा ऊपर से हम डाल देंगे गार्निशिंग के लिए। तो हमारी Veg Kofta Curry खाने के लिए रेडी है। तो अगर video आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और video को एंड तक देखने के लिए गाइस थैंक यू। तो चलिए तब तक के लिए मिलेंगे हम एक और अगली नई video के साथ। तो बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि न्यू video की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।